केंद्र सरकार की अग्निपथ योजना के खिलाफ कई राज्य में प्रदर्शन हो रहे हैं। विरोध की आग लगातार फैल रही। वहीं Chattisgarh में इसको लेकर सियासत शुरू हो गई। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने प्रदर्शनों को लेकर केंद्र सरकार को घेरा है। उन्होंने अग्निपथ योजना को युवाओं के साथ धोखा बताया। उन्होंने कहा कि चार साल की नौकरी के बाद सभी को भर्ती देना संभव नहीं है। ऐसे में युवा गिरोह बनाकर आपराधिक घटनाओं में भी शामिल हो सकते हैं। केंद्र की सरकार देश की सीमाओं और भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रही है।
पूर्णकालिक भर्ती क्यों नहीं कर रहे हैं? दो साल से आप भर्ती नहीं कर रहे हैं और चार साल बाद वो जवान बाईस तेईस साल का लड़का वापस जब अपने घर लौटेगा और बेरोजगार होगा तो इतने लोगों को सब जगह क्या पुलिस में भर्ती करेंगे? संभव है? और भर्ती हुए ठीक है, और नहीं भर्ती हुए वो तो उनको तो बंदूक चलाना आ गया है। तो समाज को किस दिशा में ले जा रहे हैं आप? आपकी नीयत ठीक नहीं दिखाई दे रही है। समाज के बच्चों को में इस प्रकार से आप आधा अधूरा छोड़ देंगे तो फिर तो वो गिरोह बना के आपराधिक घटनाओं में भी शामिल हो सकते हैं।
मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के बयान से इतर पूर्व सीएम RamanSingh ने अग्निपथ योजना को देश में एक नया प्रयोग बताया। उन्होंने कहा कि मिलिट्री ट्रेनिंग को कंपलसरी नहीं किया जा सकता। ज्यादा से ज्यादा लोग प्रशिक्षित होकर आए और दूसरी जॉब के लिए उनकी मानसिक तैयारी हो। एक अच्छा प्रयोग इस देश में हो रहा है। अन्य देशों में भी इसी तरीके की परंपरा है।
अग्निवीर एक देश में एक प्रयोग, हिंदुस्तान में इतनी बड़ी आबादी में कंपलसरी तो नहीं कर सकता मिलिट्री ट्रेनिंग को, मगर ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस प्रकार से प्रशिक्षित होकर आएँ और वहाँ से फिर दूसरे जॉब के लिए उनकी मानसिक तैयारी हो, तो एक अच्छा प्रयोग है इस देश में हो रहा है। हाँ, अन्य देशों में भी ये परंपरा है।
भले ही बीजेपी कुछ भी कहे, लेकिन अग्निपथ योजना को लेकर देश के कई राज्यों में सेना भर्ती की तैयारी में लगे युवाओं के बीच गुस्सा देखने को मिल रहा है। हालाँकि Chattisgarh में स्थिति सामान्य है। सीएम भूपेश बघेल केंद्र सरकार पर हमलावर है, तो बीजेपी केंद्र के फैसले का समर्थन कर रही है। अब देखना होगा अग्निपथ पर शुरू हुई सियासत कहां तक जाएगी। नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Chattisgarh आज का मुद्दा में। आपके साथ मैं हूं दीपक मिश्रा और आज हम जिस विषय, विषय पर चर्चा करेंगे वो बेहद खास है, क्योंकि आज उसका असर ना सिर्फ Chattisgarh में, ना सिर्फ MadhyaPradesh में, समूचे हम देश भर के अलग-अलग राज्यों की बात करें तो वहाँ पर देखने को मिला है। दरअसल केंद्र की अग्निपथ योजना के खिलाफ उत्तर प्रदेश, बिहार, हरियाणा से लेकर तेलंगाना तक हिंसक प्रदर्शन का दौर आज देखने को मिला। युवा बड़ी संख्या में सड़क पर आ गए। हालात आज चिंताजनक होते गए और इस बीच कांग्रेस नेताओं ने केंद्र की मोदी सरकार पर लगातार हमला बोला है। Chattisgarh के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने भी अग्निपथ योजना पर केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए सवाल भी पूछा है कि अगर चार साल बाद जब वो सेना में भर्ती वाला जवान जब घर लौटेगा, वो बेरोजगार होगा, उसके लिए क्या प्लान है सरकार के पास। आज इसी अग्निपथ योजना पर हम करेंगे चर्चा। जिन मेहमानों के साथ हम जुड़ेंगे, चर्चा करेंगे, पहले जल्दी से उनसे मिल लीजिए। हमारे साथ जो मेहमान जुड़ रहे हैं कांग्रेस और बीजेपी से घनश्याम राजू तिवारी जी, कांग्रेस नेता हमारे साथ जुड़ रहे हैं। बीजेपी से हमारे साथ राजीव जी जुड़ रहे हैं और वरिष्ठ पत्रकार अनिल जी जुड़ रहे हैं। आप तीनों का बहुत स्वागत है। सबसे पहले राजीव जी, राजीव जी मैं आपके पास बाद में आऊँगा, लेकिन पहले मैं वरिष्ठ पत्रकार अनिल जी की रिएक्शन ले लेता हूं, उनसे टिप्पणी ले लेता हूं। अनिल जी, आप ओवरऑल इस योजना को कैसे देख रहे हैं? हमने पिछले साल भी देखा देश का अन्नदाता जब एक साल तक करीब करीब विरोध करता रहा कृषि कानून की, तब बातें ये कही गई कि केंद्र सरकार तो किसानों का हित चाहती है, लेकिन किसान इसको समझ नहीं रहे हैं, इस कृषि कानून को काला बता रहे हैं। अब ये जो सरकार नई योजना लेकर आई है जिसमें युवाओं के बारे में सरकार सोच रही है, बीजेपी कह रही है कि इसमें देश के युवाओं को मौका मिलेगा, बेरोजगारी कम होगी, लेकिन कांग्रेस और तमाम युवा आज सड़कों पर जिस तरह से आए हैं, विरोध एक तरह से किया है, क्या आप मानते हैं कि इस योजना को लॉन्च करने में जल्दबाजी हुई है या जमीनी तौर पर तैयारी ठीक से नहीं की गई, युवाओं तक इस योजना का सटीक संदेश नहीं पहुंचाया गया? क्या मानते हैं आप अनिल जी?
देखिए, सरकार ने रोजगार को लेकर के <clears throat> जो उनका आठ साल का कार्यकाल है उसमें उन्होंने ये दूसरा प्रयोग किया है। लोगों को याद होगा कि इसके पहले सरकार ने एक लेटरल एंट्री के नाम से एक योजना लेकर के आए थे, जिसमें उन्होंने कहा था कि आप यूपीएससी पास किए बगैर सीधे इंटरव्यू देकर के आईएएस के समकक्ष संयुक्त सचिव बन सकते हैं। और इस लेटरल एंट्री का पूरे देश में स्वागत हुआ था और उसमें आईआईएम से लेकर के तमाम तरह के युवाओं संयुक्त सचिव के पद पर ज्वाइन किए थे। तो लोगों ने तब भी सवाल उठाया था कि आईएएस बन नहीं पाए और आप संयुक्त सचिव बना रहे हैं। बहरहाल ये जो प्रयोग था ये विदेश जो दूसरे देशों में प्रयोग हुए उसके आधार पर ही था। और अब जबकि केंद्र सरकार ये अग्निपथ योजना लेकर के आई है, ये भी दूसरे देशों के एक तरह से प्रयोग ऐसे ही हुए। आप ब्रिटेन में देखिए, प्रिंस चार्ल्स महाराजा बन रहे थे और उसके पहले उनसे सवाल किया गया कि आपने सेना में जाकर के कुछ देश के लिए काम किया या नहीं किया। तो ये सरकार मौका दे रही है। और सबसे बड़ी बात कि साढ़े सत्रह साल की उम्र में देश में कौन तेईस लाख की नौकरी देता है? अगर साढ़े सत्रह साल की उम्र में सरकार रोजगार दे रही है, वो भी सेना में, तो मुझे इसे गलत नहीं लगता है। और जो लोग इसका विरोध कर रहे हैं वो, वो अंधेरे में एक लकीर पीट रहे हैं।
आप देखिए कि पांच करोड़, पांच करोड़ युवा ऐसे हैं जो एनसीसी में हैं, एनएसएस में हैं, राष्ट्रीय सेवा योजना में है, स्काउट गाइड में है। इन्होंने बाकायदा ट्रेनिंग ली है और ये लोग वेट करते हैं कि सेना में उनको कहीं ना कहीं जॉब मिले। तो ऐसे युवा जो पांच करोड़ है उन्होंने इसका स्वागत किया है। जो इसका विरोध कर रहे हैं वो एक तरह से थोड़ा भ्रमित हैं। सरकार को इसके बहुत सी चीजें क्लियर करनी चाहिए। अब देखिए, मेरा कहना है कि अगर इस योजना को लेकर के कुछ युवा विरोध कर रहे हैं तो उनके दो बड़े सवाल हैं और वो बड़े सवाल सरकार को क्लियर करने चाहिए। पहला सवाल तो सरकार ने क्लियर कर दिया, उम्र को लेकर के था कि बाईस साल की उम्र में क्या आप सेना ज्वाइन कर सकते हैं। सरकार ने बोला ठीक है, दो साल में सेना की भर्तियां नहीं हुई हैं इसलिए आप दो साल और बढ़ा दिया सरकार ने। अब दूसरी बात जो बड़े सवाल उठ रहा है वो ये कि ये जो अग्नि अग्निवीर अग्निपथ योजना के तहत सरकार में सेना में आएंगे, क्या उन्हें सरकार सामरिक मोर्चे पर भी भेजेगी? क्योंकि यदि सामरिक मोर्चे पर भेजेगी तो उन्हें युद्ध करना पड़ेगा, युद्ध होगा तो शहादत होगी। तो ये सब नियम जो है, और यदि शहादत हो गई तो उस सरकार को उसको लाभ देने के लिए सरकार के पास क्या नीतियां हैं, क्या योजनाएं हैं, तो ये सारी चीजें सरकार को थोड़ा सा क्लियर करना चाहिए। ले फिर से कह दूं कि योजना बहुत अच्छी है, एक रोजगार देने के हिसाब से आई है। और एक बात और कह दूं, किसने कह दिया कि बाईस साल की उम्र में यदि आप सेना से रिटायर हो जाएंगे तो आपके लिए सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी, आपको प्राइवेट नौकरियां नहीं मिलेंगी। आप जाइए, वहां पर काम करिए, आप बिजनेस कर सकते हैं, आप सरकारी नौकरी चुन सकते हैं। तो बाईस साल की उम्र में ही, तेईस साल की उम्र में ही अगर आप तेईस लाख रुपए कमा करके सेना से रिटायर हो रहे हैं तो बाकी की जिंदगी आपके लिए नौकरी और बिजनेस के लिए पड़ी हुई है। इसलिए मुझे लगता है कि जो लोग ये विरोध कर रहे हैं वो सिर्फ हवा में लकीर पीट रहे हैं, उन्हें फिर से समझाना चाहिए और इस नई योजना का स्वागत करना चाहिए।
चलिए, अनिल जी ने अपना पक्ष रखा है। राजीव जी, आपसे मेरा सवाल, चूंकि केंद्र से जुड़ा मसला है, केंद्र में आपकी पार्टी की ही सरकार है, इससे पहले हमने कृषि कानून के वक्त भी यही देखा था, जमकर किसानों ने जब विरोध किया था। मेरा आपसे यही सवाल है जो मैंने अनिल जी से पूछा, आप क्या मानते हैं, क्या सरकार ने जल्दबाजी की इस योजना को लागू करने में, या फिर सरकार उन युवाओं तक ठीक से संदेश नहीं पहुंचा पाई कि इस योजना का आखिर लाभ कैसे होगा, कितना होगा, क्या इसकी जानकारी है, जमीनी हकीकत क्या है, क्या जमीन इसकी ठीक से तैयार नहीं हो पाई, जल्दबाजी हो गई? क्योंकि आज जो तस्वीरें आई हैं वो वाकई चौंकाने वाली है।
दीपक, हाँ, दीपक जी, मैं आपको बता दूं कि बहुत अच्छा प्रश्न किया है। सेना की बात है और रक्षा से संबंधित बातें हैं, और एक देखिए सेना में जो होता है एक front line, second line paratroopers, third line parallel army और फोर्थ लाइन होती है एनसीसी और श्रेष्ठ नागरिक या लेटरल आर्मी। तो ये तो बहुत वर्षों से चला रहा था कि हम किस प्रकार से लाए। ये रातों रात छह महीने का या एक साल की बात नहीं है, ये वर्षों से चला आ रहा था कि जब इजराइल का हर नागरिक सैनिक होता है, अमेरिका में नियम है कि आपको इन्फेंट्री ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी, विश्व के बहुत सारे देशों में है। तो ये समझ में नहीं आता है कि देश विरोधी स्लीपर सेल, युवाओं के बीच में टुकड़े गैंग और ये तमाम लोग किस प्रकार से ऐसे युवाओं को दिमाग में जहर डालते हैं कि नौकरी खत्म हो गई साहब, चार साल के की नौकरी है। मैं आपको बता दूं, हमारे राज्यपाल थे Chattisgarh के शेखर दत्त जी, वो इकहत्तर की लड़ाई में लड़कर आए और लड़के आने के बाद वो अपने एकेडमी के कोटे से वो इसमें आए, एडमिनिस्ट्रेशन में आए और कमिश्नर बनकर रिटायर हुए।
जी।
ये कौन कहता है, ये कौन भ्रम फैला रहा है कि चार, हम चार साल बाद दीपक जी जो श्रेष्ठ लोग आएंगे, या तो वो उसमें से जो क्रीम लोग रहेंगे, जो श्रेष्ठ लोग रहेंगे, वो वापस सेना में ही रहेंगे और आगे कमीशन भी प्राप्त करेंगे, या जो जिस क्षेत्र में जाएंगे, और बाकी जो तमाम लोग रहेंगे वो वापस अपना व्यापार शुरू कर सकते हैं, वो व्यापार वो अपने बैंकिंग सेक्टर में जा सकते हैं, वो अच्छे व्यापारी बन सकते हैं, कोई भी काम चुन सकते हैं, जैसे अनिल जी ने बताया। तो ये जो धुंध है, ये देश विरोधी लोग युवाओं को समझा रहे हैं, लेकिन हकीकत ये है कि ये बहुत अच्छी स्कीम है और ये आज नहीं वर्षों से चली आ रही प्रक्रिया थी जिसे आज प्रस्तुत किया गया है कि चार वर्षों में आप 21 लाख रुपए लेके वापस भी अपना व्यापार शुरू कर सकते हैं या अन्य जगह जा सकते हैं, और अगर आपके अंदर क्वालिटी है तो आप वापस एक डिटोरिएट, एक डेडिकेटेड सोल्जर के रूप में सेना की सेवा कर सकते हैं।
ठीक।
और हम इसका समर्थन करते हैं और अग्निपथ के अग्निवीर आगे श्रेष्ठ नागरिक बनेंगे और बहुत अच्छे सैनिक बनकर फोर्थ लाइन के रूप में सेना में काम करेंगे।
चलिए घनश्याम जी, आप क्या कहेंगे, क्योंकि आप कांग्रेस पार्टी से हैं। आज हमने देखा ना सिर्फ कांग्रेस और भी विपक्ष के कई राजनीतिक दलों ने इस योजना का, जिस तरह से अग्निपथ योजना को लेकर विरोध के स्वर देखने को मिले, युवाओं ने आज सड़कों पर उतरकर नाराजगी जाहिर की। कांग्रेस को इस योजना में क्या खामी नजर आती है? क्यों ऐसा लगता है कि ये देश के युवाओं का भविष्य खराब कर रही है या फिर आने वाले वक्त में युवा अपराधी भी बन सकते हैं?
हाँ देखिए, निश्चित ही दीपक जी इस बात को समझना होगा। मैं, मेरे पत्रकार साथी अनिल द्विवेदी जी बैठे हैं, मैं उनकी बातों से पूरी तर, बिल्कुल भी सहमत नहीं हूं। सहमत क्यों नहीं हूं, उसके मेरे अपने तर्क हैं। जिस प्रकार से देश की रक्षा और सुरक्षा के विषय में ठेका पद्धति, मतलब कॉन्ट्रैक्ट रूप में चार साल के लिए भर्तियां, ये एक नई जो परंपरा देश में मोदी सरकार लेकर आ रही है, बात इस बात का है। क्या रक्षा जैसे विषय पर, क्या सुरक्षा, देश की सुरक्षा जैसे विषय पर कॉन्ट्रैक्ट पद्धति, ठेका पद्धति सही है क्या? इस पर पहला सवाल है। दूसरी बात, जिस प्रकार से मोदी सरकार प्रतिवर्ष दो करोड़ लोगों को रोजगार देने का वादा करती थी और जिस तरीके से इन आठ वर्षों में सोलह करोड़ लोगों को रोजगार देने का वादा झूठा और जुमला साबित हुआ, आज वो अगर इस कॉन्ट्रैक्ट रक्षा भर्ती में रोजगार के विषय पर चिंता करते हैं तो निश्चित ही प्रश्न उठते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है, आज मोदी सरकार की गलत नीतियों का खामियाजा देश अनेक रूप में यातनाओं के रूप में सह रहा है। नोटबंदी की बात इन्होंने की, कई सारे अर्थशास्त्रियों के इस नोटबंदी के मायने समझ में नहीं आए। इन्होंने कहा क्रांतिकारी फैसला है, इससे आतंकवाद खत्म होगा, काला धन वापस आएगा, लेकिन इसके क्या परिणाम है, देश आज इस बात को भोग रहा है। इन्होंने जीएसटी की बात की, आधी रात को ढंग घंटा और ढंका पीट कर इन्होंने जीएसटी लागू किया, जिसमें 1700 से अधिक संशोधन किए जा चुके हैं। इसी प्रकार से तीन काला कृषि कानून इन्होंने लाया, तब भी यही भारतीय जनता पार्टी और भारतीय जनता पार्टी विचारक लोग इस बात को कहते रहे कि देश को गुमराह करने का काम किया जा रहा है, कृषि में आर्थिक उन्नति होगी, किसानों को फायदा होगा और तमाम प्रकार की बातें ये करते रहे, डंका पीटते रहे। लेकिन अंततः साढ़े सात सौ किसानों की जान लेने के बाद इस मोदी जी की सरकार ने उस काले कानून को वापस लिया। आज जिस प्रकार से अग्निपथ योजना के क्रियान्वयन के फैसले के नाम से ही देश भर में जो आग लग रखी है, जिन युवाओं का उत्पात हम देख पा रहे हैं, आज देश आक्रोशित है, देश जल रहा है, लेकिन वारे मोदी सरकार और मोदी सरकार के उन तमाम बसिंदों की मैं बात करता हूं जो देश के युवाओं के भविष्य के साथ उनके रोजगार को लेकर खिलवाड़ कर रहे हैं। जिस प्रकार से प्रदेश के मुख्यमंत्री माननीय भूपेश बघेल जी ने कहा कि चार साल की एक सेना की ट्रेनिंग देने के बाद जब आप उसे बंदूक चलाना सिखाएंगे और चार साल बाद जब आप उन्हें घर पर बैठाएंगे तो वह व्यक्ति क्या करेगा?
ठीक
आप तो दो करोड़ रोजगार दे नहीं पाए, आप तो प्रतिवर्ष रोजगार देने का वायदा झूठा निकला।
ठीक,
आपके ये वायदे, और एक बात दीपक जी, आप ये कह रहे हैं कि चार साल के बाद भी नौकरियां मिलेंगी,
अरे दीपक जी
लौट रहा हूं मैं, लौट रहा
पच्चीस प्रतिशत
कृपया समय दीजिए।
हूं राजीव जी आपके पास आ रहा हूं।
लोगों को, एक मिनट राजीव जी, पच्चीस प्रतिशत लोगों को मात्र उसमें रखने की बात की जा रही है, लेकिन आज देश को ये कहते हैं कि भ्रमित कर रहे हैं, देश को विरोध, देश के विरोधी लोग इसका विरोध कर रहे हैं।
अरे शॉर्ट सर्विस कमीशन पहले से लागू है।
उपद्रव राजनीति जो इस देश में घट रही है, क्या आप समझ सकते हैं कि वो राजनीतिक दल के लोग हैं? आपने कहा किसानों के समय ये खालिस्तानी हैं, ये पाकिस्तानी हैं, ये कहीं ना कहीं उग्रवादी हैं। आप किसानों को उग्रवादी कहते हैं, खालिस्तानी कहते हैं।
चलिए। ठीक,
आज जो सड़क पर जो युवा अपने भविष्य के लिए खड़ा है, लड़ रहा है, आप उसे कहते हैं कि वो उपद्रवी है, देश के विरोधी हैं।
मैं मैं लौटूंगा।
तो विरोध, विरोध सहने की ताकत भारतीय जनता पार्टी में समाप्त हुई है और इस अग्निपथ योजना को सिरे से खारिज करना
चलिए मैं मैं लौटूंगा घनश्याम जी आपके पास। जी।
अरे घनश्याम जी आप ही बोल
होगा। और मैं आपके टीवी
राजीव जी,
लेंगे।
चैनल के माध्यम से दावे से कहता हूं,
राजीव जी क्या कहेंगे, क्योंकि यही घनश्याम
अरे हो गए
मोदी सरकार को इस फैसले को वापस
जी यही कह रहे हैं कि एक तरह से सेना में बैलेंस बनाना आपके लिए
जी।
लेना होगा।
ये एक बड़ा चैलेंज होगा। ठेका पद्धति का वो जिक्र कर रहे हैं कि आप देश की सुरक्षा जैसे मसले पर ठेका पद्धति ला रहे हैं, ये बिल्कुल गलत है। एवोल्यूशन की इसमें एक बार संशोधन की जरूरत है।
दीप बहुत बहुत
राजीव जी,
दीपक जी बहुत जी जी दीपक जी, बहुत शर्मनाक शब्द है, बहुत शर्म, शर्मनाक शब्द है।
ये देश का दुर्भाग्य है कि आज भारत को इजराइल और अमेरिका से तुलना करनी पड़ रही है।
अब राजू जी मुझे बोलने दीजिए, र-, बहुत शर्मनाक शब्द है।
भारतीय जनता पार्टी को छप्पन इंच की सरकार को इजराइल और अमेरिका से तुलना करनी पड़ रही है।
सेना, सेना में जो जाता है वो अपने जान की र-, जिस दिन वो ट्रेनिंग में जाता है उस दिन वो कफन बाँध लेता है सर पर, और सर में कफन बांधने के बाद जब वो अपने डिफेंस सिस्टम में जाता है
ये व्यवस्था है आज भारत की, ये व्यवस्था है आज भारत की कि सेना और सुरक्षा जैसे विषयों पर इस प्रकार की बातें करके ठेका पद्धति चलाएँगे, कॉन्ट्रैक्ट बेस पर नौकरियाँ दी जाएँगी।
एक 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 करके घनश्याम जी, मैंने आपको वक्त दिया, राजीव जी को सुन लेते हैं।
उस दिन वो वापस आएगा कि नहीं पता नहीं रहता। आप सेना में जाने वाले को ठेका श्रमिक कर रहे हैं।
नहीं, मैं जितना घनश्याम जी की बात को समझ पाया हूं, वो ये शायद चाह रहे हैं कहना कि आखिर पूर्णकालिक भर्तियाँ क्यों नहीं हो रही है।
दीपक जी देखिए, जो वन रैंक वन बिल्कुल बिल्कुल होगी दीपक जी, मैं वही पॉइंट पे आ रहा हूं। कंबाइंड डिफेंस सर्विस बंद नहीं हुआ है, शॉर्ट सर्विस कमीशन जो 10 वर्षों का था वो बंद नहीं होगी, एयरमैन की सर्विस बंद नहीं होगी।
दो साल तो आपने कोई भर्तियाँ दे नहीं पाए, दो साल तो आप कोई भर्तियाँ कर नहीं पाए।
वही तो बात है कि टुकड़े गैंग और तमाम जो स्लीपर सेल है देश विरोधी, वो लोग युवाओं के बीच में भ्रम फैला रहे हैं। बिल्कुल जारी रहेगी। सेना ने भी स्पष्ट कर दिया पांच बजकर पैंतालीस मिनट की बुलेटिन में कि जो भर्तियाँ थी ये एक सेना की एक पैरेलल भर्ती है, एक एडिशनल भर्ती है और जिसके थ्रू हम क्वालिटी लोगों को लेंगे। सबसे बड़ी आपत्तिजनक है कि आप ठेका शब्द का इस्तेमाल कर रहे हैं वीर सैनिकों को लेकर।
कॉन्ट्रैक्ट बेस पर आप लोगों को इस्तेमाल कर रहे हैं।
ये कांग्रेस की नीति, नियत और सोच है कि उन्होंने आज तक वन रैंक वन पेंशन के नाम पर श्रमिकों को, जो सैनिक होते हैं उनकी वेतन को मजदूरों के बराबर रखा।
देश के युवाओं को सुरक्षा जैसी एजेंसी में चार साल के कॉन्ट्रैक्ट बेस पर आप उनको नौकरियाँ दे रहे हैं। शर्म आनी चाहिए आपको इस बात को कहते हुए कि अगर रक्षा जैसे विषय पर आप जिस प्रकार की योजना लेकर आ रहे हैं उस पर देश के युवा को भरोसा नहीं है।
वो तो हमारी सरकार आई जिसने वन रैंक वन पेंशन को लाया और उनको पूरा इंश्योरेंस दिया।
आपने किससे पूछा? आपने किससे पूछकर यह फैसला
तो ये
एक एक
लिया है?
कांग्रेस पार्टी हमेशा
करके राजीव जी, राजीव जी,
क्या सेना के उन वरिष्ठ लोगों से पूछा?
सैनिकों को श्रमिक सोचती है, ये
नहीं राजीव जी,
क्या देश के
कांग्रेस
ऐसे ऐसे ऐसे
कहीं ना कहीं उस
पार्टी की सोच है, ये
समझिए ना, देखिए
बुद्धिजीवी वर्ग से पूछा?
सोनिया जी की सोच है कि सैनिकों को बहुत नीचे और दोयम दर्जे पर देखती है।
नहीं, कांग्रेस सहित जो तमाम विपक्ष के राजनीतिक दल है वो सवाल यही उठा रहे हैं, हम भी यही समझना चाह रहे हैं जी, जिस तरह से चार साल के लिए नियुक्ति होगी उसके बाद मैं इतना समझ पा रहा हूं कि जो तीन चौथाई हिस्सा है वो बाहर हो जाएगा, यानी सौ लोगों की नियुक्ति हुई है तो पच्चीस लोग स्थायी हो जाएँगे, पिचहत्तर बाहर हो जाएँगे।
दीपक जी मेरी बात पूरी नहीं हुई है। मैं,
ये जो पिचहत्तर लोग बाहर होंगे इनके लिए, इनके लिए आखिर
पकोड़ा तोलेंगे, पकोड़ा भजिया
जी
क्या आगे
बनाएँगे,
नहीं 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 नहीं
भविष्य की योजना रहेगी?
पकोड़ा और भजिया बनाना सिखाएँगे ये।
दीपक जी, हाँ राजू जी मैं आपका जवाब दे रहा हूं।
इसीलिए ये इस बात को कर रहे हैं, क्योंकि आठ साल में इन्होंने पकोड़ा और भजिया तलना ही सिखाया है।
बिल्कुल बिल्कुल साहब, जो शॉर्ट सर्विस का भी नौकरी करता है, जो 10 वर्ष बाद भी वो बैंक में नौकरी करता है, वो दूसरे
अब जिनको सेना की ट्रेनिंग मिलेगी वो लोग भी पकोड़ा और भजिया तलेंगे। ये चाहती है केंद्र में
मैं लौट
जॉब में
बैठ के मोदी
रहा हूं
जाता है, वो
सरकार, और ये उसकी
घनश्याम जी, आ रहा हूं मैं, आ रहा हूं
टेलीफोन का कर्मचारी बनता है, वो
वाहवाही कर रहे हैं। देश कभी माफ नहीं
घनश्याम जी, आ रहा हूं आपके पास,
राज्य शासनिक अधिकारी बनता है।
करेगा, आज देश कभी माफ नहीं करेगा।
तो जब 10 वर्ष,
मैं लौट रहा हूं घनश्याम जी।
दीपक जी, 4 वर्ष के नौकरी के बाद जो बहुत सर्वोत्तम होंगे वो वापस, वापस सेना में चले जाएँगे।
जी
सा-, सेना उनको और प्रमोशन देते रहेगी, उनको कमीशनिंग करेगी, उनकी कंडीशनिंग करेगी, और जो लोग बच जाएँगे वो बैंकिंग सेक्टर में जा सकते हैं, वो कृषि कर सकते हैं, और उनके पास एक पूंजी रहेगी, 21 लाख रुपए की पूंजी, उनका इंश्योरेंस रहेगा जिंदगी भर के लिए। तो ये क्या खराबी इस, इस योजना में?
दीपक जी पांच सेकंड।
ये तो हम फोर्थ लाइन बटालियन तैयार कर रहे हैं।
ठीक,
हम देखते हैं कि हम नहीं भूल सकते कि 1965 के युद्ध में सैनिकों की कमी हो गई थी।
चलिए घनश्याम। घनश्याम जी, राजीव जी कह रहे हैं कि कई विकल्प खुले रहेंगे उनके पास, एक धनराशि होगी बैंकिंग सेक्टर में, बिजनेस सेक्टर में, वो कहीं भी जा सकते हैं।
हम नहीं भूल सकते कारगिल युद्ध में सैनिकों की कमी हो गई थी
घनश्याम जी,
मैं एक बात मैं एक बात अपने साथ
और वो श्रेष्ठ नागरिक रहेंगे, वो देश के जी, और वो देश के श्रेष्ठ नागरिक बने रहेंगे।
मैं एक बात एक बात एक बात।
ठीक ठीक, राजीव
राजीव जी
कहते हैं ना कि खरबूजा को देख के
जी आपने जवाब दे दिया जी।
राजीव जी
खरबूजा रंग बदलता है,
घनश्याम जी को अब सुन लेते हैं
राजीव जी,
तो उसी प्रकार से जो अच्छे नागरिक रहेंगे उनको देखकर वो इंस्पायर रहेंगे।
जी। चलिए ठीक,
चार साल के कॉन्ट्रैक्ट नौकरी के बाद ये कह रहे हैं कि उनके पास 21 लाख रुपए रहेंगे, तो क्या ये चार साल तक वो पैसों को सिर्फ जमा करते रहेंगे, खाएँगे पिएँगे, अपने परिवारों के प्रति उनकी की कोई जिम्मेदारी नहीं होगी?
अरे प्रोविडेंट फंड का पैसा मिलेगा घनश्याम जी,
ये किस प्रकार का भ्रम फैलाना चाह रहे हैं? और ये कहते हैं बैंकिंग सेक्टर ओपन होगा, व्यवसाय कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको बताने की क्या आवश्यकता है?
एंड ऑफ the मंथ उनको पैसा दिया जाएगा, नियम और शर्तें देख लीजिए।
आठ साल में, आठ साल में, एक मिनट राजीव जी, आठ साल में आपने प्रतिवर्ष दो करोड़ की बात की और आखिरी में उन्हें बड़ा भजिया पकौड़ा तलने की बात की, तो क्या पचहत्तर प्रतिशत जो हमारे सैनिक इस ट्रेनिंग को पार के चार साल बाहर रहेंगे, वो क्या बड़ा भजिया और पकौड़ा तलेंगे? आप क्या ये चाहते हैं कि सेना की ट्रेनिंग प्राप्त एक हमारा जवान बड़ा भजिया और पकौड़ा तले?
बिल्कुल नहीं, आज भी शॉर्ट सर्विस कमीशन के लोग नौकरी करते हैं दूसरे क्षेत्रों में।
लेकिन आप जिस प्रकार से लोगों को गुमराह कर रहे हैं, देश को गुमराह कर रहे हैं, देश के युवाओं को गुमराह करने की बात कर रहे हैं, आपकी इस बातों की और दलीलों में जरा भी सच्चाई होती तो आप आठ साल तक लोगों को नौकरियाँ देते।
आप बैंकों में चले जाइए, भूतपूर्व सैनिक रहते हैं। आप कॉर्पोरेट सेक्टर में चले जाइए, दस साल काम किए हुए लोग काम करते हैं।
राजीव जी, राजीव जी, राजीव जी, आप अपनी बात कर रहे थे, मैं चुप था।
कॉर्पोरेट सेक्टर में चले जाइए, आप टेक्नोलॉजी सेक्टर में चले जाइए, भूतपूर्व सैनिक वहाँ काम कर रहे होते हैं।
आप, मैं ऐसे डिबेट दीपक जी नहीं करूँगा,
जी जी बोलिए आप, मैं एक एक करके आप दोनों को वक्त दे रहा हूं।
आप पूछ लीजिए उनसे।
जी जी घनश्याम जी,
मैं एक ही बात कहना चाहता हूं, ये योजना इतनी क्रांतिकारी है तो आज देश में आग क्यों लग रखी है?
जी।
क्या उन देश के युवाओं को आप उग्रवादी कह सकते हैं, खालिस्तानी कह सकते हैं, या किसी राजनीतिक दल के बहकावे से इस तरह से उपद्रव कह सकते हैं? यही तो आपने कहा था काले कृषि कानून के समय में, तीन काले कानून के समय में, और उसके परिणाम क्या हुए? मैं एक बात कहता हूं, सेना, सुरक्षा, देश की रक्षा जैसे विषय में ठेका पद्धति, चार साल के कॉन्ट्रैक्ट नौकरियाँ कहीं भी उचित नहीं है। मुझे इस बात को बोलने में जरा भी अतिशयोक्ति नहीं है कि भारत जैसे विशाल देश को उनके छप्पन इंच वाले सीने के प्रधानमंत्री को और उनके दल को इजराइल और
जी,
अरे इजराइल और ईरान में है राजू जी, ईरान और इजराइल में लागू है।
अमेरिका की इजराइल और अमेरिका की दलीलें देनी पड़ रही है। भारत वो देश है जिसको खून पसीने सींचकर भारत के जवानों ने आज आजादी दिलाई है, और उस सेना का अपमान अगर आप कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर कर रहे हैं तो सवाल उठेंगे और इस पर जवाब भी भारतीय जनता पार्टी को देना होगा।
चलिए। ठीक, चलिए एक एक छोटी सी प्रतिक्रिया अनिल जी, हमारे दोनों राजनीतिक मेहमानों का आपने सुना, ठीक है, दोनों के ही अपने अपने दल हैं, अपने अपने तर्क हैं, लेकिन जो आज हिंसक तस्वीरें आई है, हम ये तो अभी ये नहीं कह सकते कि इसके पीछे क्या किसी पॉलिटिकल पार्टी का हाथ है या इस पर भी सियासत हो रही है, लेकिन ये जो युवा आज सड़कों पर आ गए, जमकर आज हिंसा की जो तस्वीरें देखने को मिली, क्या एक बार फिर इस पूरी योजना को लेकर सरकार को सटीक संदेश देने की या समझाने की जरूरत है? क्योंकि कई ऐसे पॉइंट है जिनका घनश्याम राजू तिवारी जी ने भी जिक्र किया है।
बिल्कुल, देखिए मैं आपके साथ हूं मैं, और ये वैसी ही आग लगी है जब मंडल कमीशन की रिपोर्ट आई थी, आरक्षण लागू हुआ था, तब भी युवा इसी तरह सड़कों पर उतरे थे। और यदि आज वो इस अग्निपथ योजना को लेकर के उतरे हैं तो उनकी गंभीरता, चिंताएं वाजिब है। मैं कांग्रेस प्रवक्ता का एक माइंड थोड़ा साफ कर दूं जो उन्होंने मेरा नाम लेकर के कोट किया था। ठेका पद्धति की बात कही थी उन्होंने। उन्हें याद होना चाहिए कि जब नरसिम्हा राव सरकार थी तो सरकार में ठेका पद्धति वही सरकार लेकर के आई थी और उसने रोजगार दिए थे। आज भी, आज भी सेना में भी जो चौकीदार वगैरह के पद हैं वो आज भी ठेका पद्धति से रखे जा रहे हैं।
सेना में गलत बात,
मनरेगा।
दूसरी बात, दूसरी बात, लेकिन, लेकिन जो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी चिंता जता रहे थे उस चिंता को मैं कोट करता हूं।
गलत बात, मैं आपको इस बात से सहमत नहीं।
उन्होंने बिल्कुल सही कहा कि 22 साल की उम्र में जब आदमी रिटायर हो जाएगा तो उनके लिए क्या जॉब होंगे। लेकिन हमें याद रखना चाहिए कि तमाम तरह के केंद्रीय सेक्टर हैं, आप एलआईसी हैं, बैंकिंग सेक्टर हैं, सरकारी राज्य सरकार के कई विभागों में पूर्व सैनिक काम कर रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि भाई कंप्लीट करने दीजिए तिवारी जी, एक बात करते हैं।
पांच सेकंड दीजिएगा दीपक जी,
तो वहां पर लोग जॉब कर रहे हैं, वो नौकरियां कर रहे हैं, युवा जो है वो दिग्भ्रमित हैं, वो कहीं ना कहीं आंदोलन कर रहे हैं। उनकी जो शंकाएं हैं, जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि जो शंकाएं हैं उन शंकाओं को साफ करने की जरूरत है। सरकार ने अभी एक मसौदा सामने रखा है, हो सकता है वो धीरे-धीरे और इस पर लिबरल हो और उसे एक अच्छी योजना लेकर के आए। लेकिन जब देश में बेरोजगारी की कमी है, लोग रोजगार नहीं पा रहे, हाँ इतना जरूर है कि दो साल में जो सेना की भर्तियां होनी चाहिए वो तेजी के साथ होना चाहिए, लेट नहीं होना चाहिए।
ठीक ठीक,
परीक्षाएं दे देते हैं युवा लोग और दो-दो साल तक उनके रिजल्ट नहीं आ रहे हैं।
घनश्याम जी 10 सेकंड में अपनी बात रखिए जी, क्या कह रहे हैं आप?
तो ये जो गुस्सा युवाओं में है, इस गुस्से को खत्म करने की जरूरत है।
ठीक ठीक, घनश्याम जी 10 सेकंड है मेरे पास।
मुझे, मुझे ये बात समझ में नहीं आती, एक वरिष्ठ पत्रकार जी ये कैसे कह सकते हैं कि देश, ये कैसे कह सकते हैं कि देश के युवा दिग्भ्रमित हैं? क्या एक व्यक्ति दिग्भ्रमित हो सकता है, दो व्यक्ति दिग्भ्रमित हो सकता है? आज देश के बिहार से लेकर उत्तर प्रदेश तक, राजस्थान से लेकर हरियाणा तक
वो स्लीपर सेल वाला दिग्भ्रमित कर रहे राजू जी,
अरे सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचा रहे हैं, दिग्भ्रमित है वो।
लोग सड़कों पर हैं और युवा सड़कों पर, एक मिनट अनिल जी, युवा सड़कों पर हैं, उनके परिजन सड़कों पर हैं और ये कहते हैं दिग्भ्रमित है। मुझे नहीं लगता कि वरिष्ठ पत्रकार की भूमिका में अनिल द्विवेदी जी जिन बातों को कोट कर रहे हैं, राजीव जी, अनिल द्विवेदी जी जिन बातों को कोट कर रहे हैं, मैं नहीं समझता ये पत्रकारिता और वरिष्ठता को ये किसी प्रकार की संज्ञा दे रहे हैं।
बिल्कुल दिग्भ्रमित किया गया है। आप सोशल मीडिया देख लीजिए कांग्रेस का, वो तो कहते हैं आग लगा दो, तेल गरम है। बड़े बड़े पदाधिकारी कांग्रेस के कह रहे आग लगा दो।
चलिए
कहीं ना कहीं आज देश के युवाओं में ये जो
तो ये तो समझ में आता है कि कौन
चलिए
समस्या पैदा हुई है इन योजनाओं के नाम पर, कहीं ना कहीं उसको केंद्र की मोदी जी की सरकार को इसको समझना होगा
लोग युवाओं को दिग्भ्रमित कर रहे हैं।
ठीक,
और अपने फैसले जिस प्रकार से काले कानून किसी के लिए थे उस तरीके से इन्हें वापस लेने की आवश्यकता पड़ेगी।
चलिए मेरे पास समय की कमी है, चलिए मेरे पास समय की कमी है, अब इस चर्चा को मैं आगे नहीं बढ़ा पाऊंगा।
अग्निपथ सफल होगी और अग्निवीर भी सफल होंगे।
घनश्याम जी, राजीव जी और अनिल जी, आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया इस चर्चा में हमारे साथ जुड़ने के लिए, अपना मत रखने के लिए। लेकिन देखिए, बीजेपी का अपना तर्क है, कांग्रेस का अपना तर्क है, लेकिन सवाल यही उठ रहा है कि आखिर फिर अगर इस तरह से युवा आज सड़कों पर आकर हिंसा करने लगे और नाराजगी जाहिर करने इस अग्निपथ योजना को लेकर, तो क्या सरकार को एक बार फिर से जरूरत है इस योजना की सटीक जानकारी दे, इसकी जमीन एक बार फिर से नए सिरे से अच्छाई से तैयार की जाए और इस योजना के फायदे क्या हैं, अच्छाइयां क्या है, उसका संदेश युवाओं तक पहुंचाया जाए। इस खास चर्चा में इतना ही, दीजिए इजाजत, नमस्कार।